हेलो स्टूडेंट्स, मैं रवि रंजन आप लोगों का स्वागत करता हूं Magnet Brains Hindi में, जो आपको प्रोवाइड करता है छठी से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट Video कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं कि भाई एक या दो चैप्टर आपको फ्री करवा दिया जाए और कहा जाए बाकियों के लिए सब्सक्रिप्शन लो, कोई सा चार्ज पे करो, तो भाई ऐसा यहाँ नहीं है। यहाँ आपको मिलता है बेस्ट क्वालिटी कंटेंट और कंप्लीट कंटेंट, और इसके लिए आपको कोई चार्ज भी नहीं पे करना। भाई ये तो बहुत अच्छी बात है। चलो इसी बात के साथ करते हैं सेशन को स्टार्ट। तो आज हम पढ़ने वाले हैं भाई वृत्त चैप्टर, जो कि कक्षा नौवीं का पार्ट दस है, और इसमें हम पढ़ेंगे भाई इसके उदाहरण। कौन से उदाहरण? तो प्रश्नावली दस दशमलव तीन से पहले के उदाहरण और प्रश्नावली दस दशमलव तीन, इसको पूरा कंप्लीट यहां पर करेंगे। हर एक कॉन्सेप्ट को बिल्कुल क्लियरली कंप्लीट करेंगे यहां पर, और आपको यह भी बताया जाएगा कौन से क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। ओके, तो करते हैं सेशन को स्टार्ट और देखते हैं क्या है। तो भाई यहां पर सबसे पहले भाई इसको स्टार्ट करने से पहले इसमें एक रूल रेगुलेशन को पढ़ेंगे, जो कि कहता है परिमेय दस दशमलव चार। और वो क्या कहता है? तो भाई ये कहता है एक वृत्त के केंद्र से जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा जीवा पर लंब होती है। यानी ये कहना चाहता है कि अगर भाई एक वृत्त है हमारे पास, भाई एक वृत्त खींचा हमने, इसमें एक जीवा खींच दी, ठीक है, और ये केंद्र है भाई, केंद्र है यहाँ पे। अब देखो क्वेश्चन में क्या है, एक वृत्त के केंद्र से जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा, मतलब यहां से मैंने एक रेखा खींची है भाई, यहां से एक रेखा इस पे खींच दी, ये ओ है, ये ए है और ये बी है, और ये बीच में हमने सी कर दिया है, ठीक है। अगर मैं यहां से ओ से सी पर खींचता हूं और सी बिंदु क्या है, तो ए बी का मध्य बिंदु है, ठीक है, यानी कि ओ सी जो है वो ए बी को समद्विभाजित कर रहा है। यानी कहा जाए तो भाई इसमें हम कह सकते हैं, इसमें हम कह सकते हैं भाई ये भुजा इसके बराबर है, भाई ये भुजा बराबर है, तब हमें सिद्ध करना है, तब हमें बताना है कि भाई ये लंब भी होता है। वैसे ये आपको परिमेय कह रहा है कि भाई अगर यहां ओ से हम इसको इस रेखा पर समद्विभाजक खींचते हैं तो ये इस पर लंब होगा, इस बात को हम सिद्ध करेंगे, क्योंकि आपके एग्जाम में ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि भाई सिद्ध कीजिए। भाई क्या सिद्ध करना है कि अगर मध्य, अगर हम केंद्र से, वृत्त के केंद्र से किसी जीवा पर एक रेखा खींचे जो जीवा को समद्विभाजित करता है, तो वह रेखा लंब भी होगी, ठीक है। इसको हमें यहां पर सिद्ध करना है। चलो भाई सिद्ध करते हैं भाई किस तरीके से ये होगा। तो यहां पर सबसे पहले लिखते हैं दिया है, क्वेश्चन में क्या क्या चीज दे रखी है भाई, यहां पर हमने लिखा दिया है, ठीक है। इसमें दे हमें ये रखा है कि एक वृत्त है, भाई लिखा हमने एक वृत्त, एक वृत्त है, और वो भी क्या लिख दिया हमने, ओ है और आर है, मतलब इसका केंद्र ओ है और इसकी त्रिज्या आर है। चलो भाई ठीक है। और इसके बाद और साथ में क्या दे रखा है कि भाई ओ सी जो है वो ए बी को समद्विभाजित कर रहा है, यानी ए सी और सी बी बराबर है, यानी हम कह सकते हैं ए सी और सी बी बराबर है, ये हमें दिया हुआ है। ओके, अब इसके अंदर हमें सिद्ध क्या करना है, लिखते हैं भाई सिद्ध करना है, सिद्ध करना है।
ठीक है भाई, सिद्ध करना है में यहां आते हैं तो हमें सिद्ध करना है कि OC जो है वो लंब है किस पे भाई, AB पर। भाई OC जो है वो AB पर लंब है, यानी कि हमें सिद्ध करना है ये 90 डिग्री का है, ये सिद्ध करना है। ओके चलो भाई सिद्ध करेंगे। तो कैसे सिद्ध होगा, तो इसको सिद्ध करने के लिए करना पड़ेगा, हमें करनी पड़ेगा हमें रचना। भाई रचना क्या करेंगे हम इसमें, तो रचना में हम करते हैं भाई O को B से मिला देते हैं, भाई इस O को B से मिलाते हैं और O को हम A से मिला देते हैं, ये दो चीजें खींच देते हैं। अब ये एक्चुअली है क्या, OA और OB क्या है, ये तो त्रिज्याएं हैं, यानी मैं कह सकता हूं ये भी R है और ये भी R है, जैसे कि हमने इसमें कहा था एक वृत्त है जिसकी जिसकी त्रिज्याएं R है, यानी हमने OA और OB को मिला दिया है। तो यहां पर हम लिखेंगे O को A से, A से तथा O को B से मिलाया गया। ठीक है भाई, O को A से मिलाया गया और O को B से मिलाया गया, इतनी चीजें मिला दी गई हैं। चलो ठीक है, इसके बाद आते हैं किस पे, तो भाई सिद्ध पे आते हैं। ठीक है भाई, सिद्ध पे आते हैं भाई, सिद्ध कैसे होगा, तो सिद्ध की यहां पर बात करते हैं तो भाई इसमें हम लेंगे भाई त्रिभुज कौन कौन सा, तो भाई दो त्रिभुज हमें यहां पर दिख रहे होंगे, कौन से, ओ सी ए और ओ सी बी, ये दो त्रिभुज दिख रहे हैं। तो यहां पर लेते हैं भाई त्रिभुज ओ सी ए, ओ सी ए तथा त्रिभुज ओ सी बी, ये दो त्रिभुज देखते हैं भाई कौन कौन से हो गए भाई, ओ सी ए हो गया और ओ सी बी, ये दो त्रिभुज हो गए। इन दोनों में देखते हैं भाई क्या ये सर्वांगसम है, भाई इसको करके देखते हैं क्या क्या चीजें बराबर दिख रही हैं इसमें। मैं तो यहां पर मैं देखता हूं तो भाई पहले ओ ए जो है वो बराबर है ओ बी के, भाई ओ ए और ओ बी बराबर है और दोनों क्या है, एक ही वृत्त की त्रिज्याएं हैं। तो मैं इसको लिख देता हूं भाई क्या, एक ही वृत्त की त्रिज्याएं की त्रिज्याएं। ठीक है भाई, ये आ गया हमारे पास एक ही वृत्त की त्रिज्याएं, ये दोनों रेखाएं जो त्रिज्याएं हैं बराबर हो गई है। उसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारे पास, तो नेक्स्ट हम यहां पर देख सकते हैं भाई ओसी जो है वो इस त्रिभुज में भी है, इस त्रिभुज में भी, दोनों में है, तो हम कह सकते हैं ओसी बराबर ओसी, ये हो गया। और इसको हम लिख सकते हैं क्या, तो ये आएगा कॉमन, यानी कि उभयनिष्ठ हो जाएगा भाई, ये उभयनिष्ठ हो जाएगा, डन। उसके बाद नेक्स्ट क्या और क्या बराबर है, तो हम यहां पर देखते हैं एसी और बीसी आपस में बराबर था, जैसा कि हमें यही दिखा हुआ है भाई, ये दिया हुआ था भाई, दिया हुआ क्या है, एसी और सीबी बराबर है, यानी ये भी लिख दिया हमने एसी बराबर है सीबी के, ठीक है। और इसको हम लिख सकते हैं दिया है, ठीक है भाई, यहां पर हम देख सकते हैं भाई पहले ये त्रिज्या इस त्रिज्या के बराबर है, दूसरा ये भुजा दोनों में सेम है और ये इसके बराबर है, तीसरी चीज होगी। और इन तीनों भुजाओं से क्या होता है, तो दोनों त्रिभुज आपस में सर्वांगसम हो जाते हैं, क्योंकि भाई तीनों भुजाएं बराबर हैं। तो हम यहां पर लिख सकते हैं क्या भाई, यहां पर मैं लिख सकता हूं तब त्रिभुज कौन सा वाला हो रहा है भाई, ओ सी ए, ये सर्वांगसम हो गया है त्रिभुज ओ सी बी के। भाई ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए हैं। और इसका रीजन क्या आ रहा है, तो रीजन की बात करें तो हम देख रहे हैं भाई तीनों भुजाएं बराबर है, यानी भुजा भुजा भुजाएं, भाई ये रीजन है भाई, भुजा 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 सर्वांगसम में सर्वांगसम हो गया। और इस सर्वांगसम होने की वजह से क्या होगा, तो यहां से हम कह सकते हैं अगर ये सर्वांगसम है इसका मतलब कोण कौन सा वाला भाई, ये वाला कोण और ये वाला कोण, ये दोनों कोण आपस में बराबर होंगे भाई, संगत कोण है बराबर, देखो सी बीच में सी बीच में, मतलब संगत कोण बराबर है, यानी मैं कह सकता हूं ओ सी ए जो है बराबर होगा कोण ओ सी बी। भाई ओ सी ए जो है, ओ सी ए और ओ सी बी ये दोनों कोण आपस में बराबर होंगे। ओके, तो ये हमने लिख दिया भाई दोनों कोण बराबर हो गए। क्यों बराबर हो गए, क्योंकि हमने यहाँ पर देखा ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम थे तो उसकी वजह से बराबर हुए। इसका मतलब इसका रीजन क्या होगा, तो सर्वांगसमता की वजह से कुछ भी होता है तो उसका रीजन सीधे बस एक होता है, क्या, सीपीसीटी, यानी दो त्रिभुजों, दो सर्वांगसम त्रिभुजों की संगत भुजाएं या कोण आपस में बराबर होते हैं, ये चीज हो गया। ओके, तो ये हो गया। क्या हमें ये सिद्ध करना था, तो भाई ये तो नहीं सिद्ध करना था, तो भाई हमने ये क्यों सिद्ध किया, तो यहां पर देखिए भाई क्यों सिद्ध किया। तो भाई यहां पर मैं बताता हूं, अगर मैं लिखता हूं कोण ओ सी ए प्लस कोण ओ सी बी, यानी इन दोनों कोण को, यानी इन दोनों कोण को अगर जोड़ा जाए तो कितना होगा, तो भाई ये पूरा एक कोण बन रहा है, कितना आ रहा है ये भाई रैखिक युग्म आ रहा है जो कि होता है 180 होता है। ठीक है, तो यहां पर मैंने लिख दिया ये बराबर में 180 डिग्री हो गया। और इसको लिख सकते हैं क्या, तो इसको लिख सकते हैं भाई रैखिक युग्म हो गया, रैखिक युग्म। ठीक है भाई, ये चीज हो गया भाई। ओके भाई, रैखिक युग्म से दोनों बराबर हो, दोनों सॉरी दोनों का योग 180 हो गया और ये दोनों तो बराबर थे भाई, ये दोनों तो बराबर थे, तो क्या मैं इन दोनों को एक में डबल करके लिख सकता हूं, तो भाई हाँ लिख सकते हैं भाई, दोनों चीज तो बराबर थी, यानी मैं इस ओ सी ए की जगह हम ओ सी बी ही लिख सकते हैं। तो भाई मैं क्या लिखता हूँ, इसको ओ सी बी लिख दूंगा तो दोनों जुड़ के क्या हो जाएगा, दो कोण ओ सी बी हो जाएगा और बराबर में 180 है। ठीक है, इस दो से ये कट गया तो किस पे कटा, 90 डिग्री पे कटा, क्योंकि दो नीचे भाग में आएगा तो 90 पे ही कटेगा। ओके, तो यहां पर मैं देख सकता हूं कोण ओ सी बी ये आ गया है 90 डिग्री। ठीक है भाई, ये 90 डिग्री आ गया, और 90 डिग्री का मतलब क्या हो गया, तो भाई यहां पर मैं देख सकता हूं भाई क्या ये आ गया 90 डिग्री का, इसका मतलब हो गया ओ सी जो है ए बी पर लंब हो गया। तो हम लिखते लिखते हैं डायरेक्टली भाई, तब ओसी जो है वो लंब है ए बी पर। और क्या हमें यही सिद्ध करना था कि भाई ओसी ए बी पर लंब है? तो भाई बिल्कुल यही सिद्ध करना था और ये सिद्ध हो चुका है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर ये सिद्ध हो चुका है, ये इसका आंसर आ गया है, आप इसको नोट कर सकते हो, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और मैं आपको बता दूं ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट परिमेय थी जो कि आपके एग्जाम में डायरेक्टली ही पूछा जाता है। बस इसमें थोड़ी सी चीज़ जोड़ते हैं, क्या सिद्ध करो, मैं सिद्ध कीजिए कि एक वृत्त के केंद्र से एक जीवा के जीवा को समद्विभाजित करने के लिए खींची गई रेखा जीवा पर लंब होती है, ये सिद्ध करना होता है, इतनी साइड होता है, ठीक है। और उसके बाद आपको पूरा इस तरीके से सिद्ध करना होगा। डन। तो ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसा मैंने बता दिया, रिपीट करके भी बता रहा हूं मैं कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो ये भी आपको आना चाहिए, तो इसकी भी प्रैक्टिस करनी है। इसके बाद आते हैं इसमें हम उदाहरण पे, भाई चैप्टर में उदाहरण कैसे कौन से हैं उसको देखते हैं, उसके बाद हम क्वेश्चन को भी डिस्कस करेंगे। तो यहां पर भाई उदाहरण, पहला उदाहरण क्या कह रहा है, तो ये कह रहा है भाई एक वृत्त का चाप दिया हुआ है, भाई ठीक है, एक वृत्त है उसका चाप दिया हुआ है, इस वृत्त को पूरा कीजिए। भाई एक वृत्त है उसका चाप दे रखा है, वृत्त को पूरा करना है। भाई ये क्या क्वेश्चन हुआ, कैसे वृत्त को पूरा करें? तो भाई इसमें बताता हूं, जैसे कि मान लो कि मेरे पास ये कुछ इस तरह का चाप है, ये वृत्त का कोई भाई चाप क्या होता है, तो चाप की बात की जाए ये वृत्त है पूरा, ठीक है, इसके अंदर कोई भी एक हिस्सा, हिस्से की बात करें तो जैसे यहां से यहां तक का हिस्सा है, ये पूरा हिस्सा है, ये क्या एक चाप है। तो भाई इसी तरह से मैंने वृत्त का कोई से वृत्त का एक चाप ले लिया, ठीक है। वैसे क्वेश्चन में क्या रखा है, एक वृत्त का एक चाप दिया हुआ है, ठीक है, और इस वृत्त को पूरा कीजिए। भाई इस वृत्त को पूरा करना है, पूरा कैसे करें? भाई इसका केंद्र पता हो तो पूरा कर देंगे, केंद्र नहीं पता तो पूरा नहीं हो सकता। तो मेन चीज़ है केंद्र पता होना। केंद्र कैसे पता होगा? तो केंद्र पता करने के लिए हम क्या करेंगे इसमें, तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ भाई क्या, ये आपका एक रचना की तरह ही क्वेश्चन बन जाएगा कि रचना करके आपको दिखाने की, तो उस तरह से है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, हम एक जीवा रखते हैं इस तरीके से, इसको मैं करता हूँ कुछ ऐसे, हम्म, यहाँ से एक जीवा खींची हमने, ठीक है भाई, और उसके साथ साथ हम क्या करते हैं, इधर भी एक जीवा खींच देते हैं, ये हो गया। अब इन दोनों जीवाओं का मध्य बिंदु लेंगे, अब मध्य बिंदु लंब समद्विभाजक लेंगे, और लंब समद्विभाजक कैसे किया जाता है, तो भाई इसमें हम क्या करेंगे, अपना प्रकार लेंगे, कंपास लेंगे, और उससे इसको एक को यहाँ रखेंगे और इस कंपास को आधे से ज़्यादा खोला जाएगा आप आगे तक, और यहाँ से एक कट इस साइड लेंगे और एक कट इस साइड लेंगे। भाई समझ में आ रहा है आपको, प्रकार जो होता है कंपास होता है उसको इस तरह से लेना है और एक कट ऊपर एक कट नीचे इस तरह से मार दिया, ठीक है। उसको जितना था उतना ही बराबर रखना है और यहां पर रख के एक कट ऊपर और एक कट नीचे ले लेंगे इस तरह से, ठीक है भाई, ये चीज हो गया। अब इन दोनों को मिला दिया जाता है, भाई दोनों को मिलाएंगे तो क्या होगा, ये इस तरह से चलता चला जाएगा। डन। एक बार मैं और रिपीट कर देता हूँ लंब समद्विभाजक कैसे खींचते हैं। तो भाई किसी भी जो रेख, दो रेखाएं हैं, भाई ये जो दो रेखाएं हैं इसमें मैं थोड़ा सा एक मिनट, थोड़ा सा आपको रिपीट कर देता हूं जिससे कोई कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि कंफ्यूजन होने यहां पर आप हो और आपको कंफ्यूजन हो जाए ये हमें गवारा नहीं है। ओके, तो अगर आपको लंब समद्विभाजक खींचना नहीं आता तो पहले उस बात पर चर्चा करते हैं, तब ये क्वेश्चन समझ में आ पाएगा। ओके, जैसे कि एक रेखा है, इसका लंब समद्विभाजक वो होता क्या है, तो भाई एक ऐसी रेखा जो इस रेखा को दो बराबर हिस्सों में बांटे और उस रेखा पर 90 डिग्री का कोण बनाए, उसे लंब समद्विभाजक कहा जाता है। और वो कैसे करते हैं, तो एक प्रकार आपको लेना है, कंपास लेना है, एक पॉइंट यहां पर रखा, दूसरे पॉइंट को आधे से ज्यादा खोला है, आधे ज्यादा खोल के एक कट ऊपर लेना है और एक कट नीचे लेना है, भाई ऐसे कर देना है। ठीक है, प्रकार लिया आपने, एक कट ऊपर ले लिया, एक कट नीचे ले लिया, और प्रकार को आपको चेंज नहीं करना, मतलब कि छोटा बड़ा नहीं करना, जितना है उतना ही रखना है। और अब की बात यहां पॉइंट रख के एक कट यहां पर लेना है और एक कट यहां पर लेना है, इस तरह से लेना है। और अब इन दोनों, इन दोनों कट को मिला लेंगे। इन दोनों कट को जब मिलाया हमने, इन दोनों कट को जैसे ही मिलाया तो यहां पर जो बिंदु आपको दिख रहा है, ये जो बिंदु दिख रहा है, ये बिंदु इस रेखा का समद्विभाजक है, यानी कि कहा जाए तो ये भुजा इस भुजा के बराबर होगी और साथ में यहां पर ये लंब भी होगा। ये तरीका होता है किसी भी रेखा का लंब समद्विभाजक बनाने का। और वही प्रोसेस यहां किया गया है। तो हमने प्रकार को यहां पहले रखा, एक कट ऊपर एक कट नीचे, फिर यहां से एक कट ऊपर एक कट नीचे रखा और इन दोनों को मिला दिया, तो ये लंब समद्विभाजक बन गया। सेम प्रोसेस करेंगे इसके अंदर, यहां पर भाई प्रकार को लेना है, आधे से ज्यादा खोला, एक कट ऊपर और एक कट नीचे, भाई ये कर दिया गया। इसके बाद यहां से एक कट यहां पर और एक कट यहां पर कर दिया, इन दोनों को मिलाया गया। और इन दोनों को जब मैं मिलाता हूं तो क्या होता है भाई, एक मिनट, ये जाता जा रहा है, यानी आप देख रहे हो ये पॉइंट पे ये लाल वाला और नीला वाला, नीला वाला दोनों मिल रहा है, मिल रहा है। अब भाई ये पॉइंट पर मिल रहा है, इसका मतलब अब आपके पास एक केंद्र आ गया है। अब अब अपने प्रकार को क्या करना, यहां पर रखना और इसके साथ रख के और पूरा गोल ऐसे गोल खींच देना। ये थोड़ा अंडे जैसा बन गया, कोई बात नहीं, आप प्रकार से बनाओगे तो गोल बिल्कुल एग्जैक्ट गोल बनेगा। ओके, तो यहाँ पर हम देख पाते हैं, थोड़ा सा बना ही देते हैं कि ज़्यादा ही अंडा दिख रहा है, ठीक है, ये थोड़ा सा गोल दिख रहा है। तो यहाँ पर ये केंद्र है, वो एग्जैक्ट केंद्र आपका बनेगा कब, जब आप अपने प्रकार का यूज करोगे, कंपास का यूज करोगे, तब ये बिल्कुल बन जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पर देखो आपको करना क्या क्या है, मतलब इसमें क्या क्या चीजें हैं। तो इसमें आपको रचनाएं लिख सकते हो भाई, किस तरीके से इसको किया गया है। तो इसमें हम लिख सकते हैं भाई क्या, क्वेश्चन में हम लिखेंगे सबसे पहले दिया है, भाई क्या क्या चीज लिखना है पहले वो देख लें आप। भाई इस क्वेश्चन में लिखेंगे सबसे पहले दिया है, और दिया है में क्या भाई, तो हमें इसमें एक चाप दे रखा था। चाप कैसा, तो भाई यहाँ इस बिंदु से कहा जाए तो भाई इस बिंदु से इस बिंदु तक का एक चाप दे रखा था, यानी ए, ठीक है ना, और ये बी, और यहीं पर कर दिया मैंने ये वाला है, चलो सी, यानी ए बी सी एक चाप दे रखा था, ठीक है। तो हम यहां पर लिखेंगे क्या, चाप ए बी सी ये दिया है, ठीक है भाई, ये दिया है। और इसमें करना क्या है हमें, ठीक है, लिखेंगे इसमें भाई रचना करना है, इसमें हमें इसमें वृत्त बनाना है, तो भाई क्या करना है, ज्ञात करना है इसमें, ठीक है ना, तो संपूर्ण वृत्त ज्ञात करना है। ठीक है भाई, संपूर्ण वृत्त ज्ञात करना है यहाँ पे। ओके, अब इसमें क्या करते हैं, इसमें रचना करते हैं और रचना ही करना है यहाँ पर, तो इसको रचना करते हैं भाई। ठीक है भाई, रचना में आते हैं, तो रचना में हम क्या करेंगे, तो यहां पर हम क्या करेंगे भाई, ए को, एक मिनट, ए बी तथा बी सी जीवा खींची गई, खींचा गया। ठीक है भाई, अब इसमें हम क्या करेंगे भाई, ज्ञात कर रहे हैं तो पूरा हल में आ जाते हैं इसके भाई, किस तरह से हल करेंगे इसको। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं भाई ये तो जीवा हो गई थी, तो यहाँ पर सबसे पहला स्टेप हम क्या करेंगे, तो भाई ए बी का, ए बी का लंब समद्विभाजक खींचेंगे। ठीक है भाई, ए बी का लंब समद्विभाजक खींच दिया, डन। चलो भाई ठीक है, ये लंब समद्विभाजक हो गया। उसके बाद दूसरे में क्या करेंगे, दूसरे में करेंगे भाई क्या, बीसी का लंब समद्विभाजक खींचेंगे, बीसी का लंब समद्विभाजक ये भी खींच दिया हमने। ठीक है भाई, उसके बाद क्या है भाई, दोनों के लंब समद्विभाजक को भाई आपस में मिलाएंगे तो हम क्या, हम क्या देख पा रहे हैं भाई, ओ यहां पर ये, तो यहां पर हम थर्ड पॉइंट में लिखेंगे दोनों समद्विभाजकों से, दोनों समद्विभाजकों से हम्म केंद्र प्राप्त होता है। ठीक है भाई, भाई दोनों समद्विभाजकों से क्या हो रहा है भाई, ये लंब समद्विभाजक है, ये है, इससे हमारा केंद्र प्राप्त हो गया, डन। चलो भाई ठीक है, केंद्र प्राप्त हो गया। और केंद्र प्राप्त होने से आप क्या देख पा रहे हैं, तो भाई इस केंद्र से हम एक क्या करेंगे, वृत्त खींच देंगे। ठीक है, तो यहां पर हम लिखेंगे भाई केंद्र से वृत्त खींचा जाएगा।
डन। तो ये हमारा क्वेश्चन समाप्त। यानी आपको बस इसमें रचनाएं लिखनी है, आपको इसके ये कैसे आपने बनाया है वो आपने लिख दिया, बात खत्म। ओके, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर हम आते हैं क्वेश्चन पे। भाई पहला क्वेश्चन कौन सा है? अच्छा एक चीज यहाँ पर, यहाँ से हमारा एक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। क्या हुआ कि भाई अगर आप कोई भी वृत्त बनाते हो तो उसके अंदर क्या है भाई, वृत्त बनाना नहीं, वृत्त बना, हाँ, वृत्त बनाना ही है। तो यहाँ पर जो दो जीवाएं हैं उसके लंब समद्विभाजक को जैसे आप कट करोगे तो वृत्त का केंद्र आ जाएगा आपके पास। ओके, तो ये चीज़ आपको कंफर्म हो चुकी होगी। चलो भाई इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई अगला किस टाइप का क्वेश्चन है, जो कि हमारा है प्रश्नावली दस दशमलव दो का। ओके चलो, तो यहाँ पर भाई प्रश्न नंबर एक है और ये क्या कहता है, तो वृत्तों के कोई जोड़े, भाई कोई कई जोड़े हैं, वृत्तों के कई जोड़ों की बात कर रहा है भाई। जोड़ा मतलब युग्म खींचिए, प्रत्येक जोड़े में कितने बिंदु उभयनिष्ठ होंगे, मतलब कॉमन होंगे, यानी एक के ऊपर एक कितने बिंदु होंगे। अगर दो आप अलग अलग वृत्त बनाते हो, एक के ऊपर बनाओ चाहे थोड़ा सा दूर बनाओ, थोड़ा और अंदर बनाओ, जैसे मर्जी बनाओ, ठीक है। तो इसमें बोल रहा है कि कई जोड़े हैं तो प्रत्येक जोड़े में कितने बिंदु उभयनिष्ठ हो सकते हैं, तो उभयनिष्ठ बिंदु में अधिकतम संख्या क्या होगी वो देखेंगे। तो भाई इसके अंदर क्या आएंगे, तो इसके हल में सीधे लिखते हैं भाई, इसमें मैं यहां पर लिखता हूं, ठीक है, यहां पर हल में आ जाते हैं सीधे, हल में देखेंगे तो यहां पर इसमें सबसे पहले भाई यहां पर हम क्या लिखते हैं, वृत्तों के जोड़े, भाई वृत्तों के जोड़े निम्न है, ठीक है ना, और वो निम्न क्या होंगे, तो फर्स्ट की बात करते हैं भाई। फर्स्ट जोड़ा मैंने ये बनाया, ठीक है भाई। दूसरा जोड़ा मैंने क्या बनाया भाई, दूसरे जोड़े की बात करें तो भाई ये कुछ इस तरीके का बन जाएगा, ठीक है भाई। तीसरा जोड़ा अगर मैं बनाता हूं तो वो क्या आएगा, तो वो आ जाएगा भाई ये आया और ये आया। और कोई जोड़ा बन सकता है क्या, और कोई जोड़ा बन सकता है, तो भाई और जोड़े तो मुझे नहीं दिख सकते, और तो नहीं जोड़े बन सकते हैं। और क्या करोगे, और इसको पास लेके आओगे, या फिर अगर बनाते हो इस तरह से करके इस तरह से ऐसे बनाते हो तो भी तो ये दो ही बिंदु पर कटेगा, ठीक है, तब भी दो ही बिंदु पर कटेगा। तो यहां पर हम देख पा रहे हैं कि भाई इसमें इसने कहा था उभयनिष्ठ बिंदु बताने हैं कि भाई उभयनिष्ठ बिंदु कितने हो गए। तो भाई यहां पर पहले वाले में देखा तो उभयनिष्ठ बिंदु जो है, उभयनिष्ठ बिंदु, उभयनिष्ठ बिंदु कितने आ रहे हैं, तो ये है शून्य, भाई जीरो, उभयनिष्ठ बिंदु है ही नहीं। आप देख सकते हो इस इन दोनों में कुछ कॉमन पॉइंट है, एक के ऊपर एक है तो नहीं भाई, दोनों में सेम पॉइंट तो नहीं है, उभयनिष्ठ बिंदु नहीं है तो जीरो हो गया। इसकी बात करें तो ये कितना आ रहा था भाई, उभयनिष्ठ बिंदु यहां पर लिखा तो उभयनिष्ठ बिंदु ये कितना आ जाएगा, तो उभयनिष्ठ बिंदु की बात की जाए तो ये भाई एक आ जाएगा, एक है, एक है क्या उभयनिष्ठ बिंदु। तो आप देखिए यहां पर भाई एक बिंदु यहां पर है और एक बिंदु यहां पर है, यानी उभयनिष्ठ बिंदु दो आ रहे हैं यहाँ पे। ओके, इसकी बात करते हैं तो यहां पर भाई उभयनिष्ठ बिंदु क्या आ रहे हैं, उभयनिष्ठ बिंदु इसके अंदर देखा जाए तो भाई क्या है भाई, तो ये उभयनिष्ठ बिंदु यानी एक ही है, यानी कि हमने देखा उभयनिष्ठ बिंदु एक है। ओके, तो यहाँ पर ये तीन पॉसिबिलिटीज हैं कि भाई या फिर उभयनिष्ठ बिंदु होगा ही नहीं, या फिर दो होंगे, या फिर एक होगा। यही ऑप्शन है जीरो वन टू, भाई यही ऑप्शन है, तीन ऑप्शन, ठीक है, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पर इसने बोला था भाई प्रत्येक जोड़े में कितने बिंदु उभयनिष्ठ होंगे, तो हमने बता दिया है। और इसने पूछा है भाई उभयनिष्ठ बिंदु की अधिकतम संख्या, तो यहाँ पर लिखेंगे हम क्या भाई, तब उभयनिष्ठ बिंदु बिंदु की अधिकतम संख्या, भाई उभयनिष्ठ बिंदु की अधिकतम संख्या ये कितनी होगी, तो भाई ये आ जाएगी हमारे पास दो। भाई यही है भाई उभयनिष्ठ बिंदु की अधिकतम संख्या कितनी है, दो है, और यही इसका आंसर हो गया। और ये क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई अगला किस टाइप का क्वेश्चन है। चलो हाँ जी, तो अगले क्वेश्चन में मान लीजिए कि आपको एक वृत्त दिया हुआ है, ठीक है भाई, मान लिया मैंने भाई एक वृत्त दिया हुआ है, एक वृत्त यहाँ पर बनाया हमने, ये बन गया हमारे पास, ठीक है। अब इसने कहा है एक रचना इसके केंद्र को ज्ञात करने के लिए कीजिए, मतलब मुझे इसका केंद्र ज्ञात करना है और केंद्र ज्ञात करना है उसके लिए रचना करनी है, भाई कैसे क्या होगा, ठीक है। तो भाई रचना कैसे क्या किया जाए इसमें, तो भाई यहाँ पर जब भी आपको केंद्र करना है तो भाई इसके रचना में आ जाते हैं, भाई रचना में हम आते हैं, तो भाई यहाँ पर सीधे लिखते हैं रचना कर रहे हैं हम, ठीक है भाई। रचना के अंदर आते हैं फर्स्ट पॉइंट, पहला पॉइंट क्या है, तो पहला पॉइंट ये है, तो इसकी दो जीवाएं खींचनी पड़ेगी, ठीक है, तभी हो पाएगा। वो जीवाएं कैसे भी खींच लो, तो मैंने यहाँ पर खींचा भाई एक जीवा ये खींच दी और एक जीवा ये खींच दी, भाई ये दो, दो जीवाएं खींच दी। और जीवाओं का नाम क्या कर दिया भाई, नाम यहाँ पर लिख दिया है भाई, ये जीवा है भाई, ये ए आ गया और बी आ गया और ये सी आ गया और ये डी आ गया, भाई ये आ गया, ठीक है। तो हम यहां पर पहले में लिखते हैं क्या कि भाई दो जीवाएं खींची, जीवा ए बी तथा सी डी खींचा गया। अब आप लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन तो जरूर आ गया, आया होगा, क्या क्या क्वेश्चन भाई, कि भाई क्या ये दोनों बराबर खींचने हैं या फिर अलग अलग भी खींच सकते हैं। तो भाई मैं आपको बताऊं, आप बराबर खींचो चाहे अलग खींचो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप कैसे भी खींच लो, लेकिन दो जीवाएं होनी चाहिए। ओके, तो ये हमने यहाँ पर खींच दिया। उसके बाद आते हैं भाई सेकंड वाला, सेकंड की बात पॉइंट भाई, सेकंड में क्या करेंगे, तो सेकंड में ये करेंगे हम यहाँ पर ए बी का लंब समद्विभाजक खींचेंगे। तो यहाँ पर लिखते हैं भाई ए बी का लंब समद्विभाजक, खींचा गया। और ए बी ही क्यों करा जाए, हम क्या करते हैं ना, ए बी के साथ साथ एक ही लाइन में दोनों को निपटा देते हैं। भाई क्या क्या चीजें हैं, सेकंड पॉइंट हमने लिखा ए बी और डी सी, ए बी तथा डी सी का लंब समद्विभाजक, मतलब इसका भी लंब समद्विभाजक, इसका भी लंब समद्विभाजक खींच देते हैं। और वो कैसे खींचा जाएगा, तो यहां पर मैं बात करता हूं भाई, प्रकार को आधे से ज्यादा रखा और एक कट इधर और एक कट इधर मार दिया, ठीक है। यहां पर प्रकार को रखा उतना ही जितना इधर था उतना ही इधर रखना है, और यहां से एक कट इस साइड मारा और एक कट इस साइड मारा। भाई ये तो अभी मैंने समझाया था लंब समद्विभाजक कैसे खींचा जाता है। ओके, तो यहां पर क्या किया गया, तो इसको मिला दिया गया, ये चला गया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट हम इसका लंब समद्विभाजक करेंगे, तो इसके लिए क्या करेंगे, तो आधे से ज़्यादा प्रकार खोला, एक कट यहाँ पर और एक कट यहाँ पर, ये हो गया, ठीक है। यहाँ से सेम प्रकार को खोला गया तो यहाँ से एक कट ये आ जाएगा और एक कट ये आ जाएगा, इसको भी मिलाते हैं यहाँ पे, ठीक है। इसको मिलाएंगे तब क्या होगा, तो भाई इसको मिलाते गए तो ये आ जाएगा हमारे पास, तो ये आ गया। अब यहां पर जो ये बिंदु आया है, जो ये बिंदु आया है, ये इस वृत्त का केंद्र आएगा। क्या आएगा भाई, ये इस बिंदु, ये बिंदु जो है वो वृत्त का केंद्र आ जाएगा। और इसने क्वेश्चन में यही कहा था, एक रचना इसके केंद्र को ज्ञात करने के लिए कीजिए, तो मतलब ये केंद्र आ चुका है, यानी कि अब हम इसमें लिख सकते हैं क्या, लंब समद्विभाजकों को मिलाने पर पर प्राप्त बिंदु ओ जो प्राप्त हुआ है, बिंदु एक हमें प्राप्त हुआ है, ये ओ बिंदु प्राप्त हुआ है, ठीक है। ओ प्राप्त बिंदु ओ क्या है भाई, वृत्त का केंद्र है। ओके भाई, तो यहां पर हम देख सकते हैं भाई ओ जो बिंदु आया है वो वृत्त का केंद्र आया है। डन। तो भाई ये क्वेश्चन यहां पर समाप्त होता है और आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो कि भाई इस तरीके से हम किसी भी वृत्त का केंद्र ज्ञात कर सकते हैं। ओके चलो भाई ठीक है, इसको भी हम इरेज करते हैं और आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे और अगले क्वेश्चन को देखते हैं भाई अगला किस टाइप का क्वेश्चन है। चलो नेक्स्ट हमारे पास एक रखा है, मान लीजिए कि आपको एक वृत्त दिया गया। अच्छा ये तो क्वेश्चन हो ही गया हमारा, इसका थर्ड क्वेश्चन है हमारे पास भाई, यदि दो वृत्त परस्पर दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करती है, भाई दो वृत्त हैं और वो दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर रही है, ठीक है, तो सिद्ध कीजिए कि उनके केंद्र उभयनिष्ठ जीवा के लंब समद्विभाजक पर स्थित होते हैं। यानी कि कहा जाए कि भाई यहां पर एक वृत्त ये है एक वृत्त ये है भाई, ये दो वृत्त हो गए हमारे पास। ओके, अब यहाँ पर इसका केंद्र ये है और इसका केंद्र ये है, ठीक है भाई, इसको थोड़ा सा और मिटाया मैंने, ये केंद्र हो गया। चलो ठीक है, अब यहाँ पर देखा जाए तो इसका जो कॉमन कोड है, मतलब कि इसका उभयनिष्ठ जीवा है वो ये है, ठीक है। और यहाँ से अगर मैं इस पर खींचूं और इस पर खींचूं, यानी क्वेश्चन में क्या कह रहा है, यदि दो वृत्त परस्पर दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करते हैं तो एक वृत्त ये है, एक वृत्त ये है, दोनों एक दूसरे को दो बिंदु, एक बिंदु ये, एक बिंदु ये पर काट रही है। चलो ठीक है, तो सिद्ध कीजिए कि उनके केंद्र, उनके केंद्र उभयनिष्ठ जीवा को के लंब समद्विभाजक होते हैं। यानी इसके केंद्र को जब आपस में मिलाया गया ना, तो ये रेखा इस रेखा के लंब समद्विभाजक होते हैं, यानी कि हमें इसमें सिद्ध करना है कि भाई ये इसके बराबर होगा, ठीक है, ये हमें सिद्ध करना है। और साथ ही सिद्ध करना है कि ये लंब भी होगा, ठीक है, ये लंब भी होगा, ये भी सिद्ध करना है। तो भाई करते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो यहां पर भाई क्या आ रहा है, सबसे पहले हमने लिखा है यहां पर दिया है, क्या क्या दे रखा है क्वेश्चन में। तो क्वेश्चन में क्या चीज हो रहा है, तो क्वेश्चन में दिया हुआ हमें है दो वृत्त दे रखा है, वृत्त के नाम मैं लिख देता हूं भाई, ये ओ है और ये पी है, ठीक है। इसकी त्रिज्या आर है, ठीक है, और इसकी त्रिज्या की बात की जाए तो ये छोटा आर है, ये चीज है। तो यहां पर हम लिखेंगे भाई दिया है, दिया, सॉरी दिया है तो लिख चुके हैं। यहां पर लिखेंगे भाई एक वृत्त जो कि क्या आ रहा है आपके पास, ओ और आर आ रहा है, तथा दूसरा वृत्त जो है वो क्या है हमारे पास, वो है हमारे पास भाई पी और छोटा आर है, ठीक है भाई, ये दो वृत्त हमें दे रखे हैं। ओके, अब हमें इसमें सिद्ध क्या करना है भाई, तो सिद्ध करना है इसमें, ठीक है भाई, सिद्ध करना है, हम यहाँ आते हैं तो इसकी नेमिंग पूरी कर देते हैं भाई। इसको मैंने ए माना, इसको बी माना और इसको बीच वाले को मान लिया भाई सी, ठीक है। यानी हम यहाँ पर कह सकते हैं भाई ए बी जो है, ए बी जो है वो लंब है किस पे भाई, ओ पी पे, ठीक है भाई। ए बी जो है वो ओ पी पर लंब है, पहली बात तो ये। और साथ में भाई क्या चीज़ है भाई, ए सी और बी सी बराबर है, ये हमें सिद्ध करना है। ए सी बराबर है बी सी के, भाई ये चीज़ हमें सिद्ध करना है। डन, चलो भाई ठीक है। अच्छा तो इसमें दोबारा एक बार पढ़ लेते हैं। तो सिद्ध कीजिए कि उनके केंद्र, अच्छा देखो इसमें क्या है, उनके केंद्र के उभयनिष्ठ जीवा, केंद्र पर उभयनिष्ठ जीवा जो है वो एक लंब समद्विभाजक है, यही हमें करना था, मतलब हम बिल्कुल सही जा रहे हैं। अब आते हैं नेक्स्ट सिद्ध पे।
ठीक है भाई, नेक्स्ट हम यहाँ पर सिद्ध पे आते हैं तो सिद्ध में हम क्या देख पा रहे हैं यहाँ पे, तो सिद्ध की बात करते हैं तो यहाँ पर ये जो त्रिज्या है, मतलब ये एक हमने रेखा इस पर लंब खींचा, इसमें क्या करते हैं एक तरफ से लंब खींचते हैं, यानी मैंने क्या किया एक तरफ से इसको लंब खींचा। ठीक है, अब मैं यहां पर क्या करता हूं सिद्ध के अंदर भाई इसमें हमने खींच दिया भाई, माना ओसी जो है वो लंब है किस पे भाई, एबी पर। ठीक है भाई, ओसी एबी पर लंब खींचा हमने। ठीक है, और जैसे ही लंब खींचेंगे तब हम लिखेंगे क्या, तब तब हम लिखेंगे एसी बराबर में बीसी होगा। ठीक है, और इसके लिए रीजन क्या लिखेंगे, केंद्र से जीवा पर लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। चलो भाई ठीक है, यहां हमने देख लिया भाई कि भाई ए सी जो है वो बी सी के बराबर हो गया, ए सी बी सी के बराबर हो गया। ठीक है, अब बात करते हैं दूसरे वृत्त के राइट वाले वृत्त की बात करते हैं, यानी मैंने लिखा भाई वृत्त कौन सा वाला, भाई लिखा वृत्त हमारे पास है भाई पी आर में, वृत्त पी आर में की बात करते हैं। तो यहां पर हम क्या करते हैं, पी को सी से मिला देते हैं। तो हमने यहां पर क्या किया, पी को सी से मिलाया, पी को सी से मिलाया। ठीक है भाई, पी को सी से मिलाया। अब इस वृत्त में देख रहे हैं भाई, जब इस वृत्त की बात करते हैं तो पी को मैं सी से मिला रहा हूं, तो भाई यहां पर देखा भाई ए सी और बी सी तो बराबर था। ठीक है, तो हम यहां पर देख पा रहे हैं भाई ए सी बराबर में बी सी है, तो यहां से क्या हो रहा है भाई, कभी भी केंद्र से कोई रेखा किसी जीवा पर जाए और जीवा को सम, जीवा पहले से समद्विभाजित है, जीवा को समद्विभाजित करता है, जैसे कि हम देख पा रहे हैं भाई एसी और बीसी बराबर है, यानी हम कह रहे हैं यहां से एक रेखा गई है वो इसको समद्विभाजित कर रही है, इसका मतलब क्या होगा, तो इसका मतलब ये लंब होगा। तो हम यहां पर कह सकते हैं जब, भाई सीधे लिखता हूं, जब एसी बीसी के बराबर है तो सीधे लिखेंगे तब क्या होगा भाई, तब हम कह सकते हैं पीसी जो है ये लंब हो जाएगा किस पे भाई, एबी पे। ठीक है भाई, ए बी पर लंब हो जाएगा। अच्छा अब देखो हम क्या देख पा रहे हैं भाई, पीसी है ए बी पर लंब, मतलब ये लंब हो गया यहाँ पर। ठीक है, और यहां से हम क्या देख पा रहे हैं भाई कि भाई अगर ये लंब हो गया यहां पर भी और यहां पर भी, इसका मतलब हम लिख सकते हैं क्या भाई, समीकरण कौन सा कौन सा वाला ले ले भाई, ये फर्स्ट ले ले और ये हमने ले लिया सेकंड। यहां पर लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से। भाई समीकरण एक तथा दो से मैं क्या कह सकता हूं कि भाई ये भी लंब है और ये भी लंब है, मतलब ये भी नब्बे का और ये भी नब्बे का, यानी हम कह सकते हैं कोण ए सी ओ बराबर में कोण ए सी पी है जो कि नब्बे डिग्री का है। ठीक है भाई, ये चीज नब्बे डिग्री का है दोनों के अकॉर्डिंग। और इसी को मैं लिख सकता हूं कोण ए सी ओ प्लस में ए सी पी, भाई ये कितने का होगा, तो इसको मैं कह देखो दोनों को जोड़ देंगे, दोनों तो नब्बे के थे, दोनों को जोड़ेंगे तो ये आ रहा है नब्बे प्लस में नब्बे आ रहा है, और जो कि हम कह सकते हैं एक सौ अस्सी डिग्री आ गया। ठीक है, यानी ये जो पूरा कोण आ रहा है वो एक सौ अस्सी का आ रहा है। इसका मतलब हम कह सकते हैं ओ सी पी एक रेखा बन चुकी है। तब हम कहेंगे तब ओ सी पी एक रेखा है, रेखा है जो, जो भाई इसमें इसमें हम देख पा रहे हैं भाई ओ सी पी जो है जो कि इस पर लंब समद्विभाजक है, तो इसको हम अगले स्लाइड पे लिखते हैं। तो यहां पर मैं लिख देता हूं भाई ओ सी पी, ओ सी पी ये लंब है किस पे भाई, इसको हम देख सकते हैं भाई ये लंब है हमारा ओ सी पी लंब है ए बी पे। ठीक है, तो हमने यहां पर लिखा भाई ये लंब है ए बी पर तथा ए बी का, ए बी को समद्विभाजित भी कर रहा है। डन। तो ये हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए और साथ में इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और यहीं पर हमारी दस दशमलव तीन जो प्रश्नावली है ये भी समाप्त होती है। ओके, इसके बाद हम नेक्स्ट क्लास में लेके आएंगे दस दशमलव चार प्रश्नावली, और उसमें देखेंगे भाई किस तरह से बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन है वो भी हम डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर आपने देखा ये क्वेश्चन, अच्छा ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है, ये भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं इस तरह के क्वेश्चन। और शुरू का जो परिमेय का था वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट था। और बाकी कॉन्सेप्ट की बात की जाए तो सारे ही इंपॉर्टेंट थे, ठीक है, जो कि आपके एमसीक्यूज में कहा जाए या छोटे क्वेश्चन जो होते हैं उनमें बन ही जाते हैं। तो ये सारा चीज़, सारे इस पैटर्न को आपको कंप्लीट करना है। आप खुद से ट्राई करोगे तब ये चीज़ आपके माइंड में सेट होगी, अदरवाइज यहाँ तो समझ में आएगा, कुछ दिनों बाद फिर भूल जाओगे। तो भूलना है कि समझ में रखना है, समझ में मतलब बिल्कुल कंसेप्ट को क्लियर रखना है, तो उसके लिए आपको करनी पड़ेगी प्रैक्टिस। ओके, चलो भाई इसके बाद में फाइनली आपको बताना चाहता हूँ मैग्नेट ब्रेन के बारे में। तो भाई मैग्नेट ब्रेन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको प्रोवाइड करता है केजी से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के कंप्लीट Video कोर्स, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। और ऐसा नहीं एक या दो चैप्टर, भाई पूरा कंप्लीट कोर्स आपको फ्री मिलता है। और वो कैसे, तो भाई यहाँ पर आइए, यहाँ पर आप लोगों की सुविधाओं के लिए मैग्नेट ब्रेन ने लॉन्च किया है मैग्नेट ब्रेन की वेबसाइट जो कि है W W W dot Brains dot com. और भाई इस वेबसाइट में क्या है, तो भाई इस वेबसाइट की बात करें, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करते देखोगे आपको डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस दिखेंगे, जो कि आप देख सकते हो केजी से ट्वेल्थ क्लास इंग्लिश मीडियम है, फिर सी यू ई टी के एग्जाम की प्रिपरेशन हो रही है, C B S E, UP board, Bihar board, इस तरह से और भी चीज़ें हैं, I T J, NEET, U P S C, olympiad, N T S C, spoken English, मतलब बहुत सारे सेक्शंस कॉम्पिटिटिव लेवल के भी सेक्शंस यहाँ पर अवेलेबल है। यानी अब आपको इनमें से कोई भी कोर्स स्टडी करना है तो अब आपको कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हर चीज़ बेस्ट क्वालिटी में यहाँ हम, हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। और साथ ही साथ इनके लिए कोई चार्ज भी नहीं पे किया जा, पे, पे करना आपको। तो भाई ये तो बहुत अच्छी बात है, तो इसका फ़ायदा उठाइए। और फ़ायदा कैसे उठाना है, तो भाई आपको सबसे पहले सेलेक्ट करना अपने कोर्स को। जैसे कि मान लो आप हो UP Board में तो आप UP Board पर क्लिक करोगे, आप हो कक्षा नौवीं में तो नौवीं पर क्लिक करोगे, और नौवीं पर क्लिक करते ही आप देखोगे नौवीं कक्षा के सभी टीचर्स आपको मौजूद दिख जाएंगे। अब आपको किसी भी विषय में कोई भी दिक्कत होती है उस विषय के टीचर के सामने वॉच now लिखा है, वॉच now पे क्लिक कीजिए और पूरा कंप्लीट कोर्स आपके सामने। फॉर एग्जांपल जैसे आपको गणित विषय का चाहिए तो भाई मेरे सामने यहाँ वॉच now लिखा है, वॉच now पे क्लिक कीजिए और क्लिक करते आप देखोगे इस तरह से कोर्स सामने आपके आ जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो भाई पहला चैप्टर संख्या पद्धति, उसके बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे और भी बहुत से चैप्टर्स यहाँ पर मौजूद दिख जाएंगे। ओके, तो इस चैप्टर में है क्या, तो जैसे ही आप चैप्टर पर क्लिक करोगे नीचे आप देख रहे हो Video की लिस्ट खुल चुकी है, यहाँ पर हम देख पा रहे हैं। इस तरह से और भी नीचे आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो और भी वीडियोस दिख जाएंगे। अब इसमें हमारा पैटर्न क्या है आपको पढ़ाने का, तो यहाँ पर आपको मिलता है सबसे पहले इसके फुल कॉन्सेप्ट, यानी आप देख सकते हो अवधारणाएं और उदाहरण और प्रश्नावली, यानी हर चीज पहले मतलब उस चैप्टर के कॉन्सेप्ट को समझाया जाएगा, उसके बाद उसके उदाहरण और प्रश्नावली के सभी क्वेश्चन कंप्लीट करवाए जाएंगे। उसके बाद आपको मिलता है भाई एमसीक्यूज क्वेश्चन, यानी कि कहा जाए भाई मल्टीपल चॉइस, यानी बहुविकल्पी प्रश्न क्वेश्चन जो होते हैं, जो आपके आजकल एग्जाम में भी आप पूछे जाते हैं। भाई बहुविकल्पी प्रश्न आते हैं तो भाई उसकी भी सीरीज जरूरी है ना भाई, वैसे भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस होनी जरूरी है, तो भाई उसकी पूरी सीरीज यहाँ पर अवेलेबल है, यानी हर एक चैप्टर के कम से कम अस्सी नब्बे सौ क्वेश्चंस यहाँ पर अवेलेबल हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, चलो भाई बहुत बढ़िया। उसके बाद क्या मिलता है, तो उसके बाद मिलता है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज, जो कि जो कि बिल्कुल आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है। उसके बाद और क्या है, तो और मिलता है और आपको चैप्टर का वन शॉट रिवीजन, एक Video में पूरे चैप्टर को कंप्लीटली रिवाइज करवाया गया है, इस तरह के Video भी अवेलेबल है। और उसके बाद आपको मिलेंगे और भी टेस्ट पेपर मिलेंगे, सैम्पल पेपर मिलेंगे, बहुत सी चीज़ें मिलने वाली हैं। तो अब आपको कहीं बाहर जाने की कोई जरूरत नहीं है, हर चीज़ बेस्ट क्वालिटी में यहाँ आपको प्रोवाइड करवाई जा रही है। ओके, तो भाई इसका फ़ायदा उठाइए। तो आपको जस्ट करना ये है, चैप्टर पर क्लिक करना है, उसके बाद जो Video की लिस्ट आएगी उस पर क्लिक करना है और क्लिक करते ही आप देखोगे इस तरह से Video प्ले हो जाएगी और आप इसका फ़ायदा उठा पाओगे। डन, चलो भाई ठीक है। इसके बाद फाइनली आपको मैं बताना चाहता हूँ मैग्नेट ब्रेन के हिंदी मीडियम चैनल में सातवीं कक्षा से बारहवीं कक्षा तक के सभी विषयों के कंप्लीट Video कोर्स यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो भाई इन चीज़ों को आप अपने फ्रेंड circle में, रिलेटिव में या फिर आपके जान पहचान में कोई भी है, उनको ये चीज़ें सजेस्ट कीजिए भाई कि आप भी इसका फ़ायदा उठा सकते हो। ओके, तो इसके साथ फाइनली आपको कहना चाहता हूँ, अगर Video आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक कीजिए, न्यू है तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर तो आप करते रहिए। Okay bye, thank you.